हेलो एवरीवन, स्वागत है आपके अपने YouTube channel subject educator में। आज हम लोग बनाएंगे, पढ़ेंगे class 12 math का chapter 13 probability का एक्सरसाइज 13.1। तो probability हम लोग पढ़ेंगे जो हम लोग क्लास 9, टेंथ, इलेवेंथ में भी पढ़े हैं, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, जिससे हम लोग एग्जाम में हम लोग को 10 से 12 मार्क्स का क्वेश्चन आता ही आता है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो सबसे पहले पढ़ेंगे probability. तो देखिए यहाँ पे हम लोग सबसे पहले एक्सरसाइज 13 पॉइंट बनाने से पहले इसका बेसिस कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, उसके बाद हम लोग तुरंत एक्सरसाइज 13.1 बनाएंगे। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं probability क्या होता है। देखिए probability को समझने के लिए देखिए किसी चीज़, probability का मतलब होता है किसी चीज़ की संभावना होना। अब देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल समझते हैं, अर्थ को कल आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता है। तो यहाँ पे देखिए वन इस टू टू के रेशियो में हम लोग कल आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता है, उसी को बोलते हैं हम लोग probability. तो probability का हम लोग का ये फॉर्मूला ये बोलते हैं, उसको क्या बोलते हैं, probability को बोलते हैं हम लोग फेवरेबल, फेवरेबल आउटकम्स। अब देखिए इसका फॉर्मूला हम लोग क्या होता है, favourable outcomes by total outcomes होता है। ये हम लोग का probability जो क्लास टेंथ इलेवंथ में भी पढ़े थे आउटकम्स। अब देखिए यहाँ पे हम लोग इसी probability को तो हम लोग पढ़ते आ रहे हैं। अब इस एक्सरसाइज 13.1 में हम लोग का आ, क्या पढ़ेंगे, देखिए यहाँ पे 13.1 में हम लोग पढ़ेंगे कंडीशनल probability. यहाँ पे देखिए हम लोग जो एक्सरसाइज 13 पॉइंट में यूज हुआ हुआ है उसको कंडीशनल probability पढ़ेंगे। अब देखिए कंडीशनल क्या होता है, इससे पता चल रहा है किसी पे किसी पे कंडीशन लगना। तो यहाँ पे हम लोग इसको समझते हैं अच्छे तरीके से लिख के हम लोग इसको समझते हैं। और इस कंडीशनल probability को पूरा एक्सरसाइज 13 पॉइंट में हम लोग को यूज हुआ हुआ है कंडीशनल probability. अब देखिए यहाँ पे एक इवेंट है, इवेंट। अब देखिए इवेंट के दो probability होते हैं, ई और एफ। एक इवेंट के दो probability ई और एफ। अब देखिए यहाँ पे हम लोग बोल देगा कंडीशनल probability में हम लोग को बोल देगा कि हम लोग को ई, ई का probability फाइंड करने के लिए इसका प्रोफाइल, इस ई का probability फाइंड करो जो एफ पे बेस है, जो एफ पे बेस है ई को फाइंड करो। तो उसको कैसे निकालेंगे, देखिए यहाँ पे आप लिखते हैं probability E up E upon F. तो इसका फॉर्मूला हम लोग का हो जाएगा, क्या हो जाएगा, probability ई इंटरसेप्ट, इसको इंटरसेप्ट बोलते हैं एफ बाई अपॉन जो भी हम लोग का बेस में रहेगा वही हम लोग का यहाँ पे डिवाइड बेस में आ जाएगा, यहाँ पे अपॉन के बाद आ जाएगा probability एफ। तो यही हम लोग का फॉर्मूला होता है कंडीशन probability का। अब देखिए यहाँ पे आप लोग को बहुत मतलब यहाँ पे आप लोग को 40 से 50% समझ में आया होगा। अब जैसे जैसे क्वेश्चन बनाएंगे, एग्जाम्पल बनाएंगे, जैसे जैसे क्वेश्चन हम लोग एक्सरसाइज में आएंगे, आप लोग को सारा क्लियर कॉन्सेप्ट क्लियर एकदम क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग देखिए इसी को बोलते हैं हम लोग कंडीशन probability. अब देखिए ई, ई का फाइंड करना है तो ई अपॉन एफ, तो यहाँ पे हम लोग को ई को probability फाइंड करना है जो एफ पे बेस है, तो इस, इसका फॉर्मूला हम लोग का ऐसा हो जाएगा। तो इसी को बोलते हैं कंडीशन। अब देखिए इसको हम लोग एक एग्जाम्पल से आप लोग को पूरा क्लियर हो जाएगा इससे क्या, इसका मतलब क्या है। देखिए यहाँ पे यही हम लोग का बॉक्स बना लीजिए, ये हो जाएगा हम लोग का कंडीशनल probability. अब देखिए यहाँ पे हम लोग एक एग्जाम्पल देखते हैं, उससे आप लोग को कॉन्सेप्ट सारा क्लियर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे, देखिए यहाँ पे 10 कार्ड्स नंबर 1 टू 10। अब देखिए 10 कार्ड है, कोई भी कार्ड होता है उसका 10 कार्ड है, 1 to 10 are placed in a box, एक बॉक्स में रखा हुआ है, मिक्स्ड अप थ्रोली, और उसको मिक्स कर लिया thoroughly, and then one card is drawn randomly, और एक कार्ड एक रैंडमली थ्रोन हो रहा है। If it is a known that the number on the drawn card is more than 3, तो यहाँ पे हम लोग को पता है, बोला जा रहा है कि if it is known that number of drawn card is more than 3, जो कार्ड हम लोग को ड्रोन हो रहा है वो 3 से ज़्यादा है, what is the probability that it is an even number. तो यहाँ पे हम लोग को दो probability फाइंड करने के लिए बोल रहा है। देखिए यहाँ पे हम लोग दोनों डिपेंडेंट है। देखिए यहाँ पे पहला तो बोल रहा है जो ड्रोन कर रहा है कार्ड वो 3 होगा, और यहाँ पे बोल रहा है व्हाट इज द probability, जो इवन नंबर का probability क्या होगा। तो यही चीज़ इस पे बेस हुआ हुआ है, दोनों बे-, दोनों जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पे हम लोग दो बार, अ, probability फाइंड करना, फाइंड करना है। पहले हम लोग यहाँ पे एक एक करके फाइंड करते हैं। देखिए यहाँ पे पहले हम लोग देखिए यहाँ पे आप लोग समझाते हैं। तो देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल 3 हम लोग का, यहाँ पे हम लोग समझेंगे एग्जाम्पल। अब देखिए यहाँ पे हम लोग का एग्जाम्पल 3 है, एक, एक बॉक्स है, इसमें 10 कार्ड है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और एक 10। देखिए यहाँ पे एक बॉक्स है जिसमें हम लोग का 10 कार्ड रखा हुआ है। अब देखिए यहाँ से हम लोग 3 से बड़ा होना, अब देखिए यहाँ पे क्या बोला था क्वेश्चन में, 3 से, यहाँ पे 3 से बड़ा होगा, एक यहाँ पे ये निकालना है 3 से बड़ा होगा, और, और यहाँ पे देखिए एक और इवन होना चाहिए, इवन नंबर होना चाहिए, इवन नंबर होगा, 3 से बड़ा होगा और इवन नंबर होगा, यही हम लोग का probability फाइंड करना है, नंबर होगा। अब देखिए यहाँ पे हम लोग पहले, अब देखिए यहाँ पे लिखते हैं, एक एक करके सारा चीज लिखते हैं, उसके बाद हम लोग बनाते हैं। देखिए यहाँ पे, अब देखिए यहाँ पे हम लोग का टोटल कार्ड कितना है, यहाँ पे टोटल कार्ड, तो टोटल कार्ड हम लोग लिख लेते हैं सैंपल 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और 10, ये हम लोग का 10 है। तो यहाँ पे नंबर ऑफ एन एस क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम लोग का 10 कार्ड है तो 10 हो जाएगा। <coughs> अब देखिए यहाँ पे हम लोग का इवन नंबर, इवन नंबर कितना है, इवन नंबर, अब इवन नंबर को हम लोग ए मान लिए, ए इक्वल टू, तो यहाँ पे इस, इस बॉक्स में हम लोग का इवन नंबर 2 4 6 8 और 10 है, और इसका हम लोग नंबर ए हो जाएगा, एन ए क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम लोग का 5 हो जाएगा। यहाँ पे 1 2 3 4 5 है नंबर, इसका हम लोग का एन ए हो जाएगा 5। अब देखिए यहाँ पे मोर देन 3, तो जो जो हम लोग लिख, पहले लिख लेना है, जो जो बोल रहा है उसे लिख लेना है, मोर देन 3। अब 3 से बड़ा कौन है, इसको हम लोग बी मान लिए। यहाँ पे देखिए 4 5 6 7 8 9 10, ये हम लोग का फोर, अ, 3 से बड़ा है। तो यहाँ पे एन बी कितना हो जाएगा, यहाँ पे देख लीजिए, गिन लीजिए, तो 1 2 3 4 5 6 7, 7 है यहाँ पे, तो यहाँ पे हम लोग का 7 हो जाएगा। देखिए कुछ इस तरीका से, मोर देन 3 का बी हम लोग का तो 7 हो गया। अब देखिए यहाँ पे हम लोग आते हैं, अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन बोल रहा है, अब यहाँ पे हम लोग अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, अब देखिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या बोला था हम लोग का कि probability, यहाँ पे क्या बोल रहा है ए फाइंड करने के लिए, ए हम लोग का इवन नंबर है। देखिए यहाँ पे इवन नंबर होगा और 3 से बड़ा होगा, तो ए किससे डिपेंड कर रहा है, बी पे, तो यहाँ पे A upon B, A upon B, यही हम लोग को फाइंड करना है, इक्वल टू ना। तो यहाँ पे हम लोग का फॉर्मूला हो जाएगा पी, तो इसका हम लोग का हो जाएगा ए इंटर, इसका फॉर्मूला हम लोग का A upon B by P B, ये हम लोग का हो जाएगा फॉर्मूला। अब यहाँ पे हम लोग पहले probability ए निकालते हैं, फिर probability बी, फिर उसके बाद फिर probability ए अपॉन बी निकालेंगे। देखिए यहाँ पे हम लोग पहले probability ए निकालते हैं। probability ए कितना था हम लोग का, ए कितना है यहाँ पे हम लोग देख लीजिए, ए हम लोग का कितना है 5 है और बी हम लोग का 7 है। तो probability ए हम लोग का हो जाएगा, अ, probability ए हो जाएगा हम लोग का फाइव बाई टेन, तो यहाँ पे हम लोग का हो जाएगा one by two. Probability B कितना हो जाएगा, 7 था तो सेवन बाई टेन हो जाएगा, क्योंकि 10 हम लोग का क्यों लिखे यहाँ पे total outcome, favourable outcomes by total outcomes, तो यहाँ पे हम लोग का इस तरीका से हम लोग आ गया। अब देखिए यहाँ पे अब सो ये दोनों पी ए और पी बी आ गया, तो ए ए अपॉन बी आ जाएगा, ये वाला हम लोग का आ जाएगा, कितना हो जाएगा देखिए यहाँ तो A upon A, A intercept B, मतलब ए और बी में दोनों में सेम होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए हम लोग का एन ए में 2 4 6 8 10 है और बी में इतना है 4 5 6 7 8 9, इस दोनों में इक्वल कौन है, तो यहाँ पे 4 इक्वल है, आ, 8 इक्वल है, ऐसे इस तरीका से जो जो इक्वल है दोनों सेम सेम रहे दोनों में, उसको हम लोग इंटरसेप्ट बोलते हैं। तो यहाँ पे हम लोग का कौन है, 4 है, 6 है, 8 है और 10 है, ये हम लोग का हो गया इतना। तो यहाँ पे N A upon B intercept आ गया 4। अब इसको हम लोग probability निकाल लेंगे, probability ए अपॉन बी का कितना हो जाएगा हम लोग का फोर बाई टेन, तो टू बाई फाइव। तो अब यहाँ पे हम लोग का सारा चीज़ निकल गया है। अब यहाँ पे हम लोग का सारा चीज़ निकल गया, अब इस पे हम लोग सब पुट कर देंगे। अब देखिए probability ए अपॉन बी का हम लोग इसमें पुट कर देंगे, इस वाला में, तो यहीं पे हम लोग पुट कर देते हैं, यही वाला चीज़ यहाँ पे हम लोग पुट कर देते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए ए अपॉन बी कितना आया हुआ है टू बाई फाइव बाई, और यहाँ पे हम लोग का पी बी कितना था, पी बी हम लोग का सेवन बाई टेन था। तो इसी तरीक़ा से हम लोग कितना आ गया two into ten by seven into five, तो यहाँ पे कट गया 2, यहाँ पे फोर बाई सेवन आंसर हो गया। यही हम लोग का एग्जाम्पल 3 जो आप लोग देख रहे थे, यही हम लोग का यहाँ से आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कंडीशनल probability. अब हम लोग आते हैं कंडीशनल probability के प्रॉपर्टी में। तो यहाँ पे देखिए हम लोग का, हम लोग यहाँ पे पढ़े, हम लोग कंडीशनल probability अभी पढ़ लिए हम लोग, देखिए यहाँ पे हम लोग कंडीशनल probability पढ़ लिए। अब हम लोग आते हैं इसका प्रॉपर्टी में। तो इसका प्रॉपर्टी हम लोग का है, देखिए यहाँ पर प्रॉपर्टीज ऑफ कंडीशनल probability. तो चलिए इसे पढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पे let E and F be a event of a sample space. अब देखिए यहाँ पे हम लोग लिखते हैं, लिख लिख के, अब देखिए एक सैम्पल स्पेस है एस, इसके हम लोग का दो इवेंट हैं ई और एफ। If let ई और एफ हम लोग का क्या है, इवेंट है सैम्पल स्पेस का एफ। अब देखिए क्या बोल रहा है, of an experiment then we have, तो यहाँ पे हम लोग का एस का ई का सबसेट एस है और <clears throat> एफ का सबसेट एस है। तो यहाँ पे हम लोग का सैंपल, अ, दो इवेंट है, तो इसका हम लोग का प्रॉपर्टी क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखिए इसका प्रॉपर्टी हो जाएगा हम लोग का, अ, P S upon F equal to P F upon F का वैल्यू हम लोग का 1 हो जाएगा। तो देखिए हम लोग का ये हम लोग का प्रॉपर्टी हम लोग का प्रूफ करने नहीं आता है, बस हम लोग को क्या पढ़ना होगा, बस आप लोग को याद करना होगा। ये सबसे मेन इंपॉर्टेंट होता है probability A union B upon F equal to, ये वाला हम लोग का इंपॉर्टेंट होगा, तो ये आप लोग प्रॉपर्टी याद कर लीजिए। तो यहाँ पे हम लोग प्रॉपर्टीज ऑफ कंडीशन probability देख लिए, हल्का सा बस देख रहे हैं, इसका हम लोग को प्रूफ एग्जाम पे नहीं आएगा, बस हम लोग को यहाँ पे प्रॉपर्टी का देख लेना है फॉर्मूला, इसको याद कर लेना है जो यूज़ हुआ हुआ एक्सरसाइज 13.1 पे। अब इसी तरीका से प्रॉपर्टी दूसरा है, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे प्रॉपर्टी तीसरा, सॉरी, अब देखिए यहाँ पे प्रॉपर्टी ये है, बस आप लोग को ये याद करना है, बस ये। तो यहाँ पे देखिए ई, इसका डैश का मतलब क्या होता है, ई डैश का मतलब होता है, अ, अ, इवेंट हुआ ही नहीं, ई ई का मतलब होता है इवेंट और ई डैश के ऊपर डैश रहेगा तो इसका मतलब होता है वो इवेंट हुआ ही नहीं। तो यहाँ पे इसका प्रॉपर्टी 3 है, तो इसका फॉर्मूला आप लोग याद कर लीजिए, probability E dash upon F का। तो यहाँ पे हम लोग देख लिए। अब हम लोग आते हैं एक्सरसाइज में, जैसे जैसे आप लोग को एक्सरसाइज होगा ये द-, द-, सारा प्रॉपर्टी आप लोगों को क्लियर हो जाएगा एक एक क्वेश्चन से। तो सबसे पहले हम लोग एक्सरसाइज बनाते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम लोग का, यहाँ पे हम लोग स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 13.1 को। तो चलिए यहाँ पे हम लोग स्टार्ट करते हैं। अब देखिए यहाँ पर probability गिवन that, अब देखिए यहाँ पे पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, given that E and F are event such that probability E equal to 0.7। तो ई और एफ हम लोग का इवेंट दिया हुआ है और probability ई का वैल्यू दिया हुआ है, probability एफ का वैल्यू दिया हुआ है, एंड फाइंड और probability E इंटरसेप्ट एफ का भी probability दिया हुआ है। Find P E upon F, जो ई, ई को यहाँ पे हम लोग probability फाइंड करना है जो एफ पे बेस है, और यहाँ पे एफ को फाइंड करना है probability जो ई पे बेस है। तो बहुत ही ईजी है, चलिए इसे बनाते हैं। तो यहाँ पे हम लोग का एक्सरसाइज, एक्सरसाइज 13.1 स्टार्ट हो गया। तो यहाँ पे हम लोग का क्वेश्चन पहला वन है। अब जो जो गिवन है उसको सबसे पहले हम लोग लिख लेते हैं। तो यहाँ पे हम लोग का गिवन क्या क्या है, गिवन। अब देखिए यहाँ पे गिवन है probability ई का क्या दिया हुआ है, probability ई, दो ई और एफ इवेंट है, तो probability ई का वैल्यू दिया हुआ है हम लोग का 0.6। अब देखिए probability एफ का क्या दिया हुआ है यहाँ पे 0.3, और probability ई इंटरसेप्ट क्या है, ई इंटरसेप्ट एफ का हम लोग का probability दिया हुआ है कितना, 0.2। अब यहाँ पे क्या फाइंड करना है, यहाँ पे फाइंड करना है probability ई अपॉन एफ का। अब देखिए यहाँ पे ई ऊपर में है तो ई को फाइंड करना है एफ के जो बेस पे है, तो इसका फॉर्मूला हम लोग को पता है क्या है, इसका फॉर्मूला हम लोग देख लेते हैं। इसका फॉर्मूला है ई E probability E intercept F और जो फाइंड कर, जिस पे बेस हम लोग का है एफ नीचे वाला, तो probability एफ, ये हम लोग का फॉर्मूला है। अब इसी पे हम लोग पुट करके लिख के बना देंगे। अब देखिए यहाँ पे हम लोग का ई इंटरसेप्ट एफ दिया हुआ है 0.2 और यहाँ पे हम लोग का probability एफ दिया हुआ है 0.3, तो यहाँ पे हम लोग का वैल्यू आ जाएगा, तो काटेंगे तो टू बाई थ्री आ जाएगा। तो ये हम लोग का हो गया पहला का। अब फिर यहाँ पे एक और था यहाँ पे probability. अब देखिए एफ है, एफ को फाइंड करना है जो ई पे बेस है, तो उसका भी सेम फॉर्मूला है, वही सेम ही है, बस यहाँ पे probability हाँ E intercept F divided by यहाँ पे जिसको बेस हम लोग का ई एफ जो बेस है ई पे, वही हम लोग का ई पे लिख देंगे। तो यहाँ पे हम लोग का हो जाएगा कितना 0.2 और एफ ई का वैल्यू है, probability ई का वैल्यू है 0.6, तो इसका आंसर हो जाएगा हम लोग का वन बाई थ्री। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन हम लोग का बन गया। अब आते हैं हम लोग दूसरा क्वेश्चन में। देखिए यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है, कंप्यूट बोल रहा है, कंप्यूट करने की probability A upon B if probability B P B का probability 0.5 है और probability ए इंटरसेप्ट बी है 0.32। तो यहाँ पे कंप्यूट करने के लिए बोल रहा है। चलिए इसे बनाते हैं, तो इसको ध्यान से आप लोग देख लीजिए क्वेश्चन को। तो एक एक करके पहले हम लोग गिवन लिखते हैं। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले यहाँ पे गिवन लिखेंगे, क्वेश्चन टू में यहाँ पे हम लोग सबसे पहले गिवन लिखेंगे। अब देखिए यहाँ पे दिया हुआ है probability बी 0.5 दिया हुआ है और probability ए इंटरसेप्ट भी दिया हुआ है कितना 0.32। अब देखिए यही देखिए probability कंप्यूट करने के लिए बोल रहा है ए बाई बी। अब जो जो दिया हुआ है हम लोग का लिख लेते हैं। अब देखिए ए इंटरसेप्ट बी दिया हुआ है तो probability फॉर्मूला हम लोग को पता है क्या होता है, ए इंटरसेप्ट बी बाई, अब जिस पे डिपेंड कर रहा है बी हम लोग का डिपेंड कर रहा है तो बी। तो यहाँ पे देखिए सारा इन्फॉर्म गिवन दिया हुआ है, तो इस पर हम लोग पुट कर देंगे 0.32 बाई 0.5। तो यहाँ पे हम लोग हो जाएगा, कट जाएगा 16 बाई ट्वेंटी फाइव, इसको काटिएगा तो। तो ये हम लोग का हो गया क्वेश्चन नंबर टू। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री में। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री हम लोग का है if probability A equal to zero point A, probability B equal to zero point five and probability B upon A equal to zero point four find. तो ये हम लोग को तीन चीज़ फाइंड करना है। तो पहले गिवन लिखते हैं, उसके बाद तीनों चीज़ फाइंड करते हैं।
तो यहाँ पे हम लोग का क्वेश्चन नंबर थ्री है, क्वेश्चन नंबर थ्री। अब यहाँ पे देखिए हम लोग को क्या क्या गिवन है, पहले लिख लेते हैं। तो गिवन, गिवन हम लोग का है probability ए, ए कितना है 0.8, probability बी कितना है हम लोग का 0.5, और probability बी अपॉन कितना है ए कितना है 0.4। तो चलिए यही फाइंड, अब ये दिया हुआ है हम लोग का 0.4। अब क्या क्या फाइंड करना है यहाँ पे देख लीजिए। पहला हम लोग फाइंड करते हैं probability ए इंटरसेप्ट बी। तो यहाँ पे हम लोग पहले ए इंटरसेप्ट बी फाइंड करते हैं। probability ए probability बी दिया हुआ है और probability बी अपॉन ए दिया हुआ है। तो यहाँ पे सारा चीज़ फॉर्मूला से होगा। अब देखिए इसका फॉर्मूला हम लोग को पता है, ये हम लोग को फाइंड करना है। तो हम लोग को आ, हम्म, पहला नंबर में हम लोग को क्या दिया हुआ है, probability ए अपॉन बी का, ए अपॉन बी का वैल्यू दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है 0.4 दिया हुआ है। तो यहाँ पे हम लोग का वैल्यू 0.4 दिया हुआ है। तो यहाँ पे zero point four equal to probability A upon B by और पी ए का वैल्यू दिया हुआ है हम लोग का। अब देखिए यहाँ पे पी ए का वैल्यू भी दिया हुआ है 0.8, तो यहाँ पे हम लोग का हो जाएगा 0.4 equal to P A intercept B by 0.8। तो यहाँ पे हम लोग इसको निकाल लेंगे, तो यहाँ पे पी ए इंटरसेप्ट बी का वैल्यू आ जाएगा कितना 0.32। ये हम लोग का पहला आ गया। अब दूसरा क्या बोल रहा था, देखिए यहाँ पे दूसरा हम लोग का देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, ये A upon B second find करना है, बी अपॉन ए है, ए अपॉन बी फाइंड करना है, फिर यहाँ पे पी यूनियन बी फाइंड करना है। तो यहाँ पे हम लोग फाइंड करते हैं। तो सेकंड में हम लोग क्या फाइंड करना है, P A union sorry A upon B find करना है। तो इसका फॉर्मूला आप लोग को पता है, P A intercept B by जो फाइंड करना है probability बी, मतलब जो इसका बेस है बी, तो इसका हम लोग का आंसर हो जाएगा डायरेक्ट यहाँ पे 0.32 हम लोग फाइंड किए हैं नीचे। यहाँ पे probability A intercept B find किए 0.32 और बी का वैल्यू 0.5 है।
जीरो पॉइंट फाइव, तो यहाँ पे हम लोग का हो जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स फोर कट के। अब यहाँ पे तीसरा में क्या था, यहाँ पे तीसरा में देखिए यहाँ पे था ए यूनियन बी। अब देखिए यही हम लोग पढ़े थे प्रॉपर्टी में, आप लोग को याद होगा। देखिए यहाँ पे ए probability A union B हम लोग पढ़े थे कंडीशन probability के प्रॉपर्टी में, तो उसका फार्मूला हम लोग देखिए यहाँ पे हम लोग बस यहाँ पे फार्मूला याद रखना था। देखिए यहाँ पे पीछे हम लोग पेज पलट के देख लेते हैं फार्मूला एक बार फिर से। तो यही हम लोग का फार्मूला, हम लोग का probability ए यूनियन बी, इसी का probability का यही हम लोग का फार्मूला है, तो इसको आप लोग को याद करना होगा, तो यही हम लोग को निकालना है। तो चलिए इसी फार्मूला आप लोग लिख देंगे, सारा चीज़ दिया हुआ है, गिवन में आ गया आंसर में। अब यहाँ पे बस पुट करना है थ्री में। देखिए यहाँ पे probability किसमें फाइंड करना है, A union B, A union B. तो यहाँ पे इसका हम लोग का फॉर्मूला दिया हुआ है P A probability A plus probability B minus probability A intercept B. तो ये हम लोग का फॉर्मूला है। तो probability ए 0.8 है प्लस probability बी हम लोग का 0.5 है, probability A union A intercept B हम लोग निकाले हैं कितना है 0.32। तो यहाँ पे हम लोग का आंसर आ जाएगा 0.98। तो ये हम लोग का, हम लोग का ये खत्म हो गया थ्री नंबर भी। अब आते हैं हम लोग फोर नंबर पे। देखिए यहाँ पे हम लोग का फोर नंबर में evaluate P A union B, तो फिर से यहाँ पे A union B if two P A equal to probability B five by thirteen and probability A upon B equal to two by five. तो क्या यहाँ पे फाइंड करना है, इवेल्युएट करना है। तो चलिए इसे निकालते हैं। तो सारा गिवन है उसको लिख लेंगे और उसी को समझ के हम लोग बनाएंगे। क्वेश्चन नंबर फोर, तो यहाँ पे हम लोग लिखते हैं, बनाते हैं। फोर नंबर हम लोग का है, हाँ। अब देखिए यहाँ पे गिवन दिया हुआ है, उसे लिखते हैं गिवन। अब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ था two P A equal to P B, दोनों इक्वल है फाइव बाई थर्टीन। तो यहाँ पे टू है, तो यहाँ पे पी ए कितना हो जाएगा यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे टू है, टू पी ए हम लोग का फाइव बाई थर्टीन वैल्यू है टू पी ए का, और पी बी का भी probability पी बी का भी वैल्यू फाइव बाई थर्टीन। अब देखिए टू पी ए निकालने के लिए टू को उधर ले जाएंगे तो यहाँ मल्टीप्लाई में उधर डिवाइड में हो जाएगा, तो थर्टीन से हम लोग को इंटू हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा five by thirteen into two twenty, thirteen into two five by twenty six. और यहाँ पे probability बी भी हम लोग का कितना है फाइव बाई थर्टीन, तो ये यहाँ तक निकला। और probability ए अपॉन बी हम लोग का है टू बाई फाइव। अब यहाँ पे ए इंटरसेप्ट बी निकालेंगे, उसके बाद फॉर्मूला पे हम लोग लगा देंगे ए यूनियन बी का।
हाँ, तो यहाँ पे हम लोग का probability A intercept B by probability B, यहाँ पे हम लोग का probability ए अपॉन बी का वैल्यू टू बाई फाइव था। तो इस तरीका से हम लोग का, तो यहाँ पे हम लोग का, अब देखिए यहाँ पे हम लोग का P two by five probability A intercept B, P B का वैल्यू हम लोग का दिया हुआ है कितना है फाइव बाई थर्टीन। तो यहाँ से हम लोग का इंटू होके निकल जाएगा पी ए इंटरसेप्ट बी का वैल्यू हम लोग का आ जाएगा कितना, तो यहाँ पे पी ए इंटरसेप्ट बी का वैल्यू आ जाएगा two by five into thirteen, five by thirteen. तो इधर चल जाएगा, तो यहाँ पे हम लोग का फाइव बाई थर्टीन, तो कट के हम लोग का आ जाएगा टू बाई थर्टीन। तो ये हम लोग का आ गया, सॉरी यहाँ पे ये उल्टा कर दिए, ए इंटरसेप्ट बी है, तो यहाँ पे अब आ गया। अब इसको हम लोग फॉर्मूला में पुट कर देंगे। तो फॉर्मूला हम लोग देखिए ये वाला फॉर्मूला है, तो इस पर हम लोग पुट कर देंगे probability ए यूनियन बी का हम लोग का निकालना है, तो क्या हो जाएगा probability ए हो जाएगा। probability ए कितना है हम लोग का, probability ए हम लोग का है यहाँ पे फाइव बाई ट्वेंटी सिक्स है। देखिए यहाँ पे five by twenty twenty six plus probability B कितना है, यहाँ पे probability बी है, probability बी का कितना है फाइव बाई थर्टीन, और यहाँ पे probability ए इंटरसेप्ट बी कितना है टू बाई थर्टीन। तो यहाँ पे हम लोग का फाइनल आंसर आ जाएगा इलेवन बाई ट्वेंटी सिक्स, यही हो जाएगा हम लोग का आंसर। तो यहाँ पे हम लोग आई होप आप लोग को समझ में आया होगा क्वेश्चन वन से लेके फोर और बेसिक।